बाबर की विरासत को इस देश से पूरी तरह से मिटा देना चाहिए किसी को भी आज के मुसल्मानों की पहचान को इस इंसान से जोडने का गुनाहन नहीं करना चाहिए क्यूंकि ये किसी भी तरह से एक सच्चा मुसल्मान नहीं श्री राम ने कभी ये दावा नहीं किया कि वो हिंदू है लेकिन आज वो इस देश में एक आईकॉन है क्योंकि उनकी वज़े से सही तरह के गुण फैल रहे हैं जो दुनिया में महान सभ्यताएं बनाने के लिए जरूरी है इस पूरे मुद्दे के दो अलग-अलग आयामों को समझना और कोई निरने लेने से पहले सावधान होना इसलिए जरूरी है क्योंकि राम छे हजार से ज्यादा साल पहले हुए थे उन्होंने क्या किया और क्या नहीं किया दक्षिन भारत में इस पर काफी चर्चा होती है उत्तर भारत में इन चीजों पर चर्चा नहीं होती वो बस उनकी पूजा करते हैं दक्षिन भारत उन पर कुछ चर्चाएं करता है लेकिन 6,000 साल पुराना आइकॉन जिन्होंने लोगों को पवित्रता की दिशा में, सच्चाई की दिशा में और आपस में करुणा रखने की दिशा में प्रेरित किया है वो भी हजारों पीडियों को आपको इस आइकॉन से छेड़ छाड नहीं करनी चाहिए इससे फरक नहीं पड़ता कि एतेहा सिक रूप से क्या सही है और क्या गलत क्यूंकि वास्तेविक्ता तो कोई भी नहीं जानता हर कोई बस वही सामान्य कहानी जानता है कि वो कहां गए, क्या हुआ, उनके जीवन में क्या घटनाएं हुई थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऐसा क्यूं किया आप इसका विशलेशन नहीं कर सकते, आप उनके मनरोग चिकित सक नहीं है मैं यूथ और टूथ अभियान के किसी कारेक्रम में था और कोई कह रहा था उनमें असुरक्षा का भाव था मैंने कहा आप उनके मनुरोग चिकित सक नहीं है छे हजार साल पहले वो इनसान सुरक्षित था या सुरक्षित आपको कैसे पता ये बक्वास है लेकिन वो एक आइकॉन है जिन्होंने पीडियों तक लाखों लोगों को प्रेरित किया है आपको उससे छेड़ चार नहीं करनी चाहिए क्योंकि मानवता को ऐसे आइकॉन की जरूरत है आप राम को ले सकते हैं, कृष्ण को ले सकते हैं, जीजस को ले सकते हैं, बुद्ध को ले सकते हैं और उनकी कमिया निकाल सकते हैं और आज कह सकते हैं देखे उन्होंने ये किया, ये ठीक नहीं था, वो ठीक नहीं था, वो जाती बात करते थे, ऐसे, वैसे, ये बक्वास है। ऐसी चर्चा उनके बारे में उच्चित है, जो आज दुनिया में मौजूद है। वो छे हजार साल पहले थे, आप उन पर अब फैसला सुनाना चाहते हैं। नहीं, वो मानवता की मदद कर रहे हैं एक आईकॉन के रूप में, आपको इस आईकॉन से छेड़चाड नहीं करनी चाहिए। वो किस बात के आईकॉन है? वो स्थिर्ता के आईकॉन है। वो जल्दबाजी में कदम नहीं उठाते हैं। जब कदम उठाना होता है तो वो निर्नाय कदम उठाते हैं। लेकिन किसी बात पर प्रतिक्रिया नहीं देते, वो सचेतन होकर काम करते हैं, युद्ध हो तो वो युद्ध करेंगे, और समरपन करना हो, तो समरपन, राज्ये छोड़ना हो तो राज्ये छोड़ देंगे, लेकिन सब कुछ चेतना में और संतुलित तरीके से, इसी वज़े किसी प्रतिक्रिया के, वो बिना किसी के प्रतिक्रोध की भावना से उस नाटक से गुजरते हैं, जब उन्होंने रावन को मारा जिसने उनकी पत्नी को चुराया था और तभाई मचाई थी, वो उसकी भी मृत्यू पर पश्चाताप करते हैं कि मुझे ऐसा करना पड़ा, वो वो इस तरह के इंसान है, आप उनसे छेड़ चाड़ मत कीजे, अगर ये कहानी भी है, तो कहानी के साथ भी छेड़ चाड़ मत कीजे, भागोलिक दृष्टी से क्या वो अयोध्या में पैदा हुए थे, हाँ, क्या वो इस बिंदू पर पैदा हुए थे, क्या आप खुछ जा तो ये हासिस पतर्क है, अब बाबर, बाबर चंगेज खान के बाद की तीसरी पीड़ी है, ये मंगोल सामराज्य, मंगोल शब्द भारत में धीरे-धीरे मुगल बन गया, ये मंगोल है, इस मंगोल सामराज्य के फैलाव के समय, नबबे से सौ सालों के दौरान, चार करोड से ज्यादा लोग मारे गए, चार करोड, ये उन दिनों की आबादी का लगभग 10 प्रतिशत है, क्या आप समझ रहे हैं, दुनिया की 10 प्रतिशत आबादी को उन्होंने मार दिया, वो भी नुकलियर बम से नहीं, तलवारों से, बहुत उड़जावान लोग थे, मैं कह रह हूं, दुनिया की 10 प्रतिशत आबादी को मारने के लिए बहुत काम करना पड़ता है, है न, वो भी केवल तलवारों और भालों से, तो जहां भी चंगेज खान गया, उसने एक नियम बनाया, जिस भी जगह पर उसने विजाई पाई, सभी पुरुश, वहां के सभी जाई, 38 से 49 इंच होती थी, हर इंसान जिसका कद उससे ज्यादा है, उसे मार दिया जाता था, और फिर ये मुगलों की परंपरा थी, कि वो सभी कटे हुए सेरों का एक बड़ा पहाड बना देते थे, और और औरतों को गोलाम बना लिया जाता था, सैनेकों की सेवा के मध्यपूर, यॉरॉप, हर जगा उन्हें बेश्टिया जाता था, तो वो इस तरह से फहले थे, चंगेश खान के बाद तैमूर लंग आया, तैमूर लंग ने बाबर को जनम दिया, तैमूर लंग का समराज्य दिल्ली तक था, फिर बाबर आया, माना जाता है तैमूर लोगों को मार दिया वो भी सबसे ज्यादा कुरूर तरीकों से पुरुशों के साथ जो हुआ वो तो करुणा थी महिलाओं के साथ जो हुआ वो एक अलग चीज है मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता लेकिन उनके साथ सबसे भयंकर चीजें हुई जब बाबर आया तो उस दोरान गुरु नानक भी मौजूद थे गुरु नानक एक बहुत ही शांत पिलकुल प्रतिक्रिया न करने वाले और एक आत्मग्यानी मनुष्य थे वो बोले एक मौत का दूत आया है और ये उन्हीं के शब्द हैं वो बोले मैं अपने शब्दों में कह रहा हूं वो बोले ये जहां भी गया इसने हजारों लोग मार दिये जिस भी शहर में ये गया इसने सभी पुरुशों को मार दिया शहर को जला दिया स्त्रियों और बच्चों को गुलाम बना लिया स्त्रियों के साथ हमेशा सारवजनिक जगहों पर कुरूरता से बलतका नहीं था, ये सभी के लिए एक सीख थी, और बाबर ने हजारों हिंदू स्त्रियों को कंधार और काबुल के बाजारों में बेश दिया, हजारों स्त्रियों को, सौभाग्य से वो भारत में सिर्फ चार साल रहा, और वो मर गया, तो बाबर की विरासत को इस देश से पूरी तरह से मिटा देना चाहिए, इन सबसे बढ़कर किसी को भी कभी भी आज के मुसल्मानों की पहचान बाबर से नहीं जोडनी चाहिए, क्यूंकि वो इतना बड़ा अत्याचारी था, कि वो अत्याचार नहीं करता था, वो खोद एक अत्याचार था, चंगेस खान धर्म के लिए नहीं मारता था वो बस ताकत और विजय पाना चाहता था तैमूर लंग भी काफी हद तक विजय ही पाना चाहता था पर उसमें थोड़ा सा धार्मेक रंग था लेकिन बाबर ने चीजों को धार्मेक माइने दे कर उनका बहुत शक्तिशाली तरीके से इस्तिमाल किया और इससे उसे मारने के लिए और ज्यादा ताकत मिल गए क्यूंकि उसे लगा वो जिहाद कर रहा है कई बार उसने मुसलिम शहरों पर भी अमले किये मुसलिम आबादियों को भी उसने मारा तो उसने धर्म का अपनी सहूलियत के हिसाब से इस्तिमाल किया, अपने हिसाब से, तो उसका मस्जिद बनाना धार्मिकता या भक्ती की वज़े से नहीं था, ये प्रार्थना के लिए नहीं बनाई गई थी, ये भी शासन की स्थापना का एक तरीका था, चाहे वो हिंदू मं या जैन मंदर, उसने सब कुछ तोड़ा, उसने एक प्रमुख जैन मंदर इसलिए तोड़ दिया, क्यूंकि वहां की गुफा में उन्होंने नग्न मूर्तियों की निकाशी की थी, तो उसने ये सुनिश्चित किया कि पूरा मंदर ही नश्ट हो जाए, इस इंसान और उसकी विरासत को भुला दिया जाना चाहिए, किसी को भी अपनी पहचान इसके अधार पर नहीं बनानी चाहिए, क्यूंकि इस से एक अच्छे भविश्य का निर्मान नहीं होगा, किसी को भी आज के मुसल्मानों की पहचान को इस इंसान से जोड़ने का गुनाहन नहीं करना चा जिसने धर्म के नाम पर बहुत ही शक्तिशाली तरीके से खुद को असरदार बनाया जहां कहीं भी वो गया इससे उसे एक नए स्थर का अधिकार मिल गया जो चंगेश खान के पास नहीं था क्यूंकि उसने विजय पाने के लिए धर्म का इस्तिमाल नहीं किया था तो ये अत्याचार हुए है हमें इन चीजों को नहीं भूलना चाहिए हमें इनहें याद रखना चाहिए लेकिन हमारे अंदर इसे लेकर कड़वाहट नहीं होनी चाहिए हमें याद रखना चाहिए कि हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि ऐसी चीजें दुनिया में कहीं भी फिर कभी ना हो लेकिन अगर इतिहास की वज़े से हम कड़वाहट पैदा करते हैं तो जान बूच कर या अंजाने में हमसे वही अत्याचार एक बार फिर से होने की गुझाइश है हमें लगता है प्रतिक्रिया अच्छी चीज है नहीं, प्रतिक्रिया किसी भी भयंकर काम से किसी भी रूप में अच्छी नहीं है दोनों एक ही चीज है तो बाबर की विरासत जानी ही चाहिए राम, उन्हें एक धार्मेक इंसान के रूप में मत देखे क्योंकि उन्होंने कभी नहीं कहा मैं हिंदू हूँ हेलो क्या उन्होंने कभी ये कहा मैं हिंदू हूँ वो इस संस्कृती के प्रतिनिधी है क्योंकि वो स्थिर्ता संतुलन, शांती और न्याय के प्रतिनिधी है वो जहां भी गए उनकी यही कोशिश रही कि लोगों को न्याय कैसे दें अपने राज्य के लोगों को न्याय देने के लिए वो खुद चरमस्तर के कश्ट और मुसीबतों से गुजरे आपको इसी इंसान की जरूरत है मैं चाहता हूँ कि हिंदू और मुसल्मान दोनों यह याद रखे राम ने कभी नहीं कहा वो हिंदू है लेकिन आज वो इस देश में एक आइकॉन है हर किसी को इन्हें एक उचा आइकॉन मानना चाहिए क्यूंकि वो सही स्तर के गुण फैला रहे है इसलिए नहीं कि वो हिंदू है या कुछ और है क्यूंकि वो सही स्तर के गुण फैला रहे हैं जो दुनिया में महान सभ्यताएं बनानी के लिए जरूरी है और कई तरीकों से राम का समय एक प्रमुख बिंदू बन गया जिस पर इन 6000 सालों में ये सभ्यता बनी इसी वज़े से स्वतंतरता संग्राम के द्वरान भी महात्मा गांधी लगातार राम राज्य शब्द का प्रयोग करते रहे सबसे अच्छे प्रशासन वाले और पूरी तरह न्याय पूरुण राज्य का मतलब आज भी जब हम राम राज्य कहते हैं तो हमारा मतलब होता है बहुत ही न्याय पूर्ण और उचेत राज्य ना की शोशन वाला राज्य और ना ही तानाशाही वाला राज्य और हम भारत को ऐसा ही बनाना चाहते हैं कि ये न्याय पूर्ण और उचेत राज्य हो यहां रहने वाले सभी लोगों के लिए ना की तानाशाही वाला राज्य है तो उसके लिए आपको राम की जरूरत है